किस द्रिष्टी दोस में लेजर फाइदे मंद होता है लेजर कैसे काम करता है लेजिक लेजर कितने प्रकार का होता है और इसके फाइदे और नुकसान क्या है जैसे प्रस्णों के जबाब विस्तार से ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपके ल तो सबसे पहले बात करते हैं कि किस द्रिस्टिदोस में लेजर फायदे मंद होता है लेसिक लेजर या कार्णियो रिफ्लेक्टिव सर्जरी नजर का चश्मा हटाने की तक्नीक है इससे जिन दोसों में चस्मा हटाया जा सकता है वे हैं निकट डिस्टिदोस यानि मायोपिया मायोपिया में किसी भी चीज का प्रतिविंब रेटिना के आगे बन जाता है जिससे दूर का देखने में दिक्कत होती है इसे ठीक करने के लिए मायनस यानि कॉनकेव लेंस की जरूवत परती है दूसरे प्रकार के दृस्टिदोस दूर दृस्टिदोस में जिसे हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं इसमें किसी भी चीज का प्रतिविंब रेटिना के पीछे बनता है जिससे पास का देखने में परिसानी हो सकती है इसे ठीक करने के लिए प्लस यानि कॉन्वेक्स लेंस की जरूवत होती है और लेजर एस्टिगमेटिजम में भी फायदे मंद होता है इसमें आख के परदे पर रोसनी की किरणे अलग-अलग जगे फोकस होती है जिससे दूर या पास दोनों की चीजें साफ नजर नहीं आती तो इन तीनों प्रकार के द्रिस्टिदोसों में लेजर काफी फायदे मंद होता है और आईए अब बात करते हैं कि लेजर कैसे काम करता है लेसिक लेजर की मदद से कॉर्णिया की सतह को इस तरह बदल दिया जाता है कि द्रिस्टिदोस में जिस तरह के लेंस की जरूट होती है वह उसी तरह काम करने लगता है इस से किसी भी चीज का प्रतिविम एकदम रटिना पर बनता है और बिना चसमे के भी एकदम साफ दिखाई देता है तो आईए अब बात करते हैं कि लेसिक लेजर कितने प्रकार का होता है लेसिक लेजर मुखिता तीन प्रकार का होता है पहला Simple Laysic Leisure, दूसरा E-Laysic यानि Epic Laysic Leisure और तीसरा C-Laysic यानि Customized Laysic Leisure तो सबसे पहले बात करते हैं कि Simple Laysic Leisure की खूबियां और नुकसान क्या है Simple Laysic Leisure में आँख में Local Anesthesia डाला जाता है और फिर Laysic Leisure से फ्लैप बनते हैं कट लगा कर कार्णिया को रिशेप किया जाता है, पूरे प्रोसेस में तकरीबन 20-25 मिनट लगते हैं और Simple Laysic Leisure की खूबिया ये हैं कि इससे ऑपरेशन के बाद चस्मा पूरी तरह हट जाता है और लजर साफ हो जाती है खर्च भी काफी कम होता है Laysic Leisure Operation का खर्च कितना आता है इसके लिए आप description चेक कर सकते हैं और आईए अब जानते हैं कि Laysic Leisure की खामिया क्या है Simple Laysic Surgery का इस्तेमाल अब जादा नहीं होता अब इससे बहतर तक्नीक भी मौजूद है Operation के बाद काफी दिक्कतों की आसंका बनी रहती है इसके अलावा जो दूसरे तरीके का Laysic Leisure है उसे कहते हैं E-Laysic यानि Epic Laysic Leisure इसका प्रोसेस करीब करीब Simple Laysic Leisure जैसा ही होता है असली फर्क मसीन का होता है इसमें जादा Advanced Machine इस्तेमाल की जाती है और इसकी खूबिया ये हैं कि इसमें नतीजे बहतर होते हैं और जादा तर मामलों में कामिया भी मिलती है मरीज की रिकबरी भी काफी जल्दी होती है और दिक्कतें काफी कम होती है पर इसकी कुछ खामिया भी है जैसे या Simple Laysic से महगा है दोनों आखों पर खर्च कितना आएगा या जानने के लिए आप डिस्किप्शन चेक कर सकते हैं छोटी मोटी दिक्कते हो सकती है जैसे की आख का लाल होना चौन लंगना इत्यादी कभी कभार आख में फूला या मारा पढ़ने की दिक्कत सामने आ सकती है इसके अलावा तीसरे तरीके का लेजर होता है C Laysic जिसे Customize Laysic Leisure भी कहते हैं और आये अब जानते हैं Customize Laysic Leisure की खुबिया क्या है दरसल C Laysic काफी आसान प्रोसेस है और बढ़िया रेजल डेता है ओवर या अंडर करेक्शन नहीं होती और नतीजा एकदम सठीक होता है मरीजों को अस्पताल में भरती रहने की जरुवत नहीं होती साइड इफेक्स बहुत कम होते हैं पर सीले सिक्की कुछ खामिया है जैसे यह प्रोसेस महंगा है दोनों आखों के ऑपरेशन पर कितना खर्च आएगा या आप डिस्किप्शन चेक कर सकते हैं इसके अलावा आँख लाल होने, खुजली होने एक की बजाए दो दिखने जैसी प्राबलम आ सकती है जो बाब में आसानी से ठीक भी हो जाती है इसके अलावा सी लेशिक के कुछ और खासियत भी होती है जैसे चस्मा हटाने के लिए ज़्यादतर आपरेशन आजकल इसी तक्नीक से किये जा रहे है सिंपल लेशिक में पहले से बने एक प्रोग्राम के जरिये आँख का आपरेशन किया जाता है जबकि सी लेशिक में आपकी आँख के साइस के हिसाब से नया पूरा प्रोग्राम बनाया जाता है सर्जन का अनुभाव, कारिकुसलता, लेशिक लेजर से पहले और बात की देखभाल क्वालिटी लेशिक लेजर सर्जरी के नतीजे के लिए काफी महत्तपूर होती है अगर चस्मे का नंबर एक से लेकर आप डायोप्टर है तो लेशिक लेजर ज्यादा उपयोगी होगा आज कल लेसिक लेजर सरज Jeri से minus 10 से minus 12 डायोप्टर तक के मायूपिया plus 4 से plus 5 डायोप्टर तक के हैपरमेटरोपिया 5 डायोप्टर तक के एस्टेमेटिज्म का इलाज किया जाता है तो आज के वीडियो में बस यही तक और हमें उम्मीद है कि हमारा यह प्रयास आपको स्वस्थ बनाए रखने में मददगार साबित होगा वीडियो के अगले भाग से आप जानेंगे कि लेजर सर्जरी कैसे होती है सर्जरी के बाद की सावधानिया क्या है कौन ओपरेशन करा सकता है कौन नहीं करा सकता लेजर कहां कराए और लेजर के अन्य विकल्प क्या है आखों को स्वस्थ कैसे रखे जैसे विश्यों के बारे में विस्तार से इस वीडियो से संबंधित अगर आपका कोई प्रस्न सुझाव या आनुभव है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और अगर या वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे उनसे शेयर कीजिएगा जिनकी आपको चिंता है वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद नमस्कार